नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं jyotish disha सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. तो भैया आज 26 जनवरी है। एक बार अपने पुराने समय को याद किया जाए तो कितना उत्साह रहता था आज के खास सुबह में। हमें याद आता है हम अपने बचपन में जब प्राइमरी पाठशाला में पढ़ते थे, थे शहर में, लेकिन अंचल हमारा ग्रामीण और परिवेश पिताजी ने ग्रामीण ही देने का प्रयास किया जिससे हम अपनी मिट्टी से जुड़े रहे। तो प्रातःकाल प्रभात फेरी निकलती थी, देशभक्ति के गीत, जनगणमन आदि, वंदे मातरम आदि, ये सब चीज़ें गाते हुए राष्ट्रगान वगैरह का जो आनंद था उस समय, वो उत्साह बहुत दूर दूर तक नहीं रहता। ये राष्ट्र पर्व जैसे रहता था। बहरहाल आज गणतंत्र दिवस की आप सबको बहुत सारी शुभकामनाएं। देश के निमित्त आज एक प्रयोग हम आप सबको बताएंगे, एक उपाय, एक प्रयोग जो आप अपनी राशि के अनुसार अगर करते हैं तो आपके लिए देश का जो प्रभाव है, जो भाव है, बहुत अलग हो जाएगा। इस विषय पर एक अलग से भी वीडियो हम डालेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha सत्य की राह।
सर्वप्रथम आज का पंचांग। माघ कृष्ण नवमी है आज। चंद्रमा तुला में, नक्षत्र आज का स्वाति रहेगा। योग रहेगा गंड, तद अनुसार दिनांक 26 जनवरी दिन बुधवार। राहु काल 12 बजे से 1:30 बजे तक और गुलिक काल 10:30 से 12। प्रातः काल की वेला का ये समय जो राहु काल है वो अवॉइड किया जाना चाहिए और जो गुलिक काल है उसे आप एडॉप्ट कर सकते हैं, अपना सकते हैं। मेष से लेकर मीन तक आइए अब हम आपको बताते हैं पूरे दिन का हाल, अर्थात आज की भविष्यवाणी और एक उपाय देश के नाम। मेष राशि, पढ़ाई अच्छी है आज, मन लगेगा, शिक्षा में पूर्णता की पूर्ण संभावना है। व्यापार तकलीफदेह स्थिति में है, बिजनेस थोड़ा सा प्रभावित हो रहा है।
परेशानियां बढ़ सकती हैं। व्यापार को लेकर के सतर्क रहें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है। परिस्थितियां आपके पक्ष में हैं। नौकरी में प्रमोशन है। सरकारी क्षेत्र तनाव देगा। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है। पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, सौहार्द बढ़ेगा, सपोर्ट बढ़ेगा। लव लाइफ में उलझन आएगी, सोच समझकर फैसला लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन और आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग एक उपाय देश के नाम। आपकी कुंडली से आपका द्वितीय भाव भारतवर्ष का लग्न है, तो आज आपको किसी जरूरतमंद को कुछ धन से मदद करना है, द्वितीय भाव से मदद करना है। इस उपाय को हम इस तरह से तार्किक तौर पर कसौटी पर कस रहे हैं कि भारतवर्ष का जो लग्न है वृषभ लग्न, वो आपकी राशि से किस भाव में पड़ता है, उस भाव से संबंधित चीजों का दान देश के नाम। कुछ ऐसा ही तर्क लेकर के हम उपस्थित हुए हैं। आइए बात करते हैं आज मेष राशि वालों को क्या नहीं करना है। आज वाहन उधार नहीं देना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत पैंसठ, सिक्सटी फाइव। वृषभ राशि, परिश्रम से किया गया प्रयास सफल होगा। शिक्षा की स्थिति बहुत अच्छी है। व्यापार आपके लिए तकलीफ देगा। बिजनेस में उठापटक बनेगा। चिंता और तनाव बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं है। सरकारी क्षेत्र उलझन देगा। गवर्नमेंट सेक्टर में उठापटक है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के प्रति जिम्मेदारी का निर्वहन होगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार की गुंजाइश नहीं दिखाई देती, थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और कमर दर्द, घुटने से संबंधित परेशानी हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए वृषभ वालों को? ओम गंगणपतये नमः। आपको अपने शरीर से ही देश के लिए कुछ उपाय करना है, तो आज एक शुभ मंत्र भगवान गणेश का आप 108 बार जाप कर लीजिएगा, क्योंकि आपका जो राशि है वही भारतवर्ष का लग्न है। क्या नहीं करना है? आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है। बैगनी रंग की शुभता में तिरसठ प्रतिशत का भाग्य है। मिथुन राशि, आपके लिए क्या रहेगा एक उपाय देश के नाम। थोड़ा इंतजार, पहले बात करते हैं शिक्षा की। पढ़ाई में अवसर अच्छे मिलेंगे। मामला आपके हाथ में है, हक में है। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज कुछ तनाव की स्थिति रहेगी, उलझन बढ़ सकती है। लेन देन ध्यान से करें। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल रहेगा, रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र उलझन देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में तनाव बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत स्नेह वाला रहेगा, कुछ रोमांटिक भी रहेंगे। लव लाइफ की स्थिति में सुधार हो रहा है, बधाई हो, डेट पर जा सकते हैं।
स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए मिथुन राशि वालों को? देखिए, आपके बारहवें भाव से इसका संबंध है। बारहवां भाव हमारे व्यय का होता है, तो कुछ व्यय हमें देश के नाम करना है, कुछ देना है देश को। क्या चार पीपल के पौधे कहीं आज लगा दीजिएगा, बहुत बड़ी ग्रीनरी दे देंगे, उपलब्धि दे देंगे, ऑक्सीजन दे देंगे। क्या नहीं करना है आज? बड़बोला पर नहीं दिखाना है। गुलाबी रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, शिक्षा के प्रति सब कुछ बहुत शुभ रहेगा, व्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर में तनाव है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र अनुकूल रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बच्चों का कार्य संपन्न करेंगे आप, लेकिन लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट, कमर और आंख की शिकायत रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए कर्क वालों को? आज किसी जरूरतमंद को आपकी राशि से देख लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, एकादश में पड़ता है, कर्क वालों से एकादश में पड़ता है। किसी जरूरतमंद को अपने लाभांश से कुछ मदद कर दीजिएगा। देश के नाम आपकी ये कुछ त्याग होगा, दान होगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। नीला रंग शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, 26 जनवरी, एक उपाय देश के नाम सिंह राशि। शिक्षा तो बहुत अच्छी करेंगे, कहीं से समस्या है ही नहीं। व्यापारिक दृष्टिकोण से नुकसान उठा सकते हैं, बिजनेस को लेकर सावधान रहना है। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए, चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है, मुश्किलों का हल निकलेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन आप पर भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? देश के नाम आपको कर्म क्षेत्र में भारतवर्ष का लग्न पड़ता है। आप कम से कम एक दो लोगों की आजीविका को बढ़ाने में मदद करिए, उन्हें आप रोजगार प्रदान करिए। ये आपके लिए बहुत बड़ा उपाय होगा जो देश के लिए आप करेंगे। आपका टेंथ हाउस बलवान होगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। सिंह राशि के लिए स्लेटी रंग शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी करेगी, अच्छा करेंगे, उसका लाभ भी दिखेगा। व्यापार ठीक स्थिति में नहीं है, चिंताएं बढ़ेंगी, तनाव की स्थिति आएगी।
प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता देगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ समस्याएं, मुश्किलें आ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन आपका बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, सपोर्ट बढ़ेगा, सौहार्द बढ़ेगा। लव लाइफ में मुश्किलें बढ़ सकती हैं, लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या, किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज कन्या राशि वालों को एक उपाय देश के नाम, सबसे बड़ी चीज। क्या उपाय करना है कन्या राशि वालों को? भारतवर्ष की कुंडली का लग्न आपकी कुंडली का नवमेश है, नवम भाव का स्वामी है। लिहाजा आपके लिए जो सबसे बेहतरीन प्रयोग होगा वह धार्मिकता के प्रति शुभ संदेश देने का है। कम से कम दो चार धर्मांध लोगों को असली धर्म का मर्म समझा दीजिएगा कि धर्म क्या है, चाहे वो हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, मुसलमान हो। धर्म क्या कहता है यह सनातन से बेहतर कोई नहीं बता सकता, जहां कंप्लीटली समभाव का विशेषण चलता हो। क्या नहीं करना है कन्या राशि वालों को? आज खाली पेट नहीं रहना है। बैंगनी रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। 26 जनवरी बुधवार, तुला राशि। पढ़ाई अच्छी चलेगी, अवसर बड़े मिलेंगे, व्यापार कष्ट देगा, पैसा फंसेगा। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, प्रमोशन हो सकता है। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन की स्थिति रुक रही है, षड्यंत्र आपके विरुद्ध होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का सुख मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं है, मुश्किलें आएंगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। अष्टम भाव से संबंध आपके कुंडली का भारतवर्ष के लग्न से है। आपका अष्टमेश भारतवर्ष का लग्नेश है। ऐसी स्थिति में आप कम से कम दो तीन लोगों का इलाज करा दीजिएगा, हो गया, देश की सेवा कर रहे हैं। जनसेवा ही तो देश सेवा है। क्या नहीं करना है? तुला वालों को उधार नहीं देना है। सफेद रंग की शुभता में तिरपन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, 26 जनवरी। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में स्थिति अच्छी है, अवसर बड़ा है, लाभ होगा। व्यापार कष्ट देगा, बिजनेस की स्थिति शुभ नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, लव लाइफ थोड़ा सा टफ है। स्वास्थ्य के मामले में हार्ट और शुगर की दिक्कत हो सकती है। आपका सप्तमेश, सेवेंथ हाउस का लॉर्ड, देश का लग्नेश है। वृश्चिक राशि, एक उपाय देश के नाम।
क्या करना चाहिए आपको? भारतवर्ष के लिए आप अपने सेवेंथ हाउस अर्थात अपनी हिस्सेदारी में से, जैसे पत्नी होती है, उस तरह से कुछ देश के लिए वृक्षारोपण का कार्य कर दीजिए। क्या नहीं करना है? आज ब्लैक कलर नहीं पहनना। लाल रंग की शुभता है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है। व्यापार तकलीफ देगा, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल रहेगा। आज नई नौकरी की संभावना भी बनती है। सरकारी क्षेत्र कुछ उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सावधान रहें। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए धनु राशि वालों को? आज आपको जो छठा भाव है, आपकी राशि से भारतवर्ष का जो छठा जो राशि लग्न है वो आपके षष्ठेश का है, छठे भाव का है। और सिक्स हाउस होता है ऋण आदि का, कर्ज आदि का, शत्रु आदि का। तो जो भी आपको लगता हो देश के शत्रु की तरह है, जैसे भ्रष्टाचार है, कोई गलत कार्य, अनैतिक कार्य करता हो, देश के लिए शत्रु है। जो वृक्षों का दोहन करता हो, देश के लिए शत्रु है। जो टैक्स चोरी करता हो, देश के लिए शत्रु है। ऐसे व्यक्ति को सुधारें और अपने अंदर भी इसी प्रकार का सुधार लाएं, यही आपका उपाय होगा देश के नाम। मकर राशि, अच्छा, शुभ रंग काला है, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन धनु वालों का। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करना है। मकर राशि, पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में लाभ होगा, व्यापार बहुत अच्छा है, कोई रुकावट नहीं है, प्राइवेट सेक्टर अच्छा रहेगा, अवसर बड़े मिलेंगे, सरकारी क्षेत्र तनाव देगा, दाम्पत्य जीवन में शुभता है, बच्चों का सुख मिलेगा, लव लाइफ में मुश्किलें आएंगी, स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन और शुगर की दिक्कत हो सकती है। मकर राशि, एक उपाय देश के नाम। आपके पंचम का स्वामी भारतवर्ष का लग्नेश है, अर्थात शुक्र। आपका पंचमेश भारतवर्ष का लग्नेश है। आपको क्या करना है? कम से कम पांच लोगों में देश के प्रति प्रेम जागृत करने का प्रयास करिए। देश के प्रति प्रेम क्या होता है? आप अनावश्यक जगहों पे गंदगी ना करें, जहां पे मतलब जितना स्वच्छ रखेंगे उतना ही हमारा देश समृद्धशाली होगा। स्वच्छता में ही तो लक्ष्मी है। भारतवर्ष गंदा रहेगा, आप बस अनुशासित हो जाइए, इससे बड़ा देश प्रेम कुछ है ही नहीं। श्री राधे कहिएगा।
क्या नहीं करना है? आज मकर राशि वालों को ब्लैक कलर अवॉइड करना है। पीले रंग की शुभता में चौवन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, शिक्षा के प्रति सब कुछ बहुत अच्छा होगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे, व्यापार में शुभता मिलेगी, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र बहुत अनुकूल है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के प्रति जिम्मेदारियों का निर्वहन होगा। लव, लव लाइफ थोड़ा सा प्रभावित है, इसमें थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की तकलीफ हो सकती है। कुंभ राशि, एक उपाय देश के नाम। कुंभ राशि वालों के लिए जो देश की राशि है वो चतुर्थ भाव में पड़ती है, फोर्थ हाउस, आपका चतुर्थेश भारतवर्ष का लग्नेश है, वृषभ राशि। कुंभ वाले क्या उपाय करें देश के नाम? देखिए, चतुर्थ भाव सुख का है, वाहन का है, मां का है, प्रसिद्धि का है, लोक समाज का है। तो कुछ आपको बढ़िया हम बताते हैं, किसी जरूरतमंद को आप कुछ वाहन दे दें। जैसे कोई बच्चा है, आप वो विद्यालय जाने में उसको दिक्कत हो रही, साइकिल के लिए पैसे नहीं है, आप हजार दो हजार खर्च कर दीजिए। अरे नहीं नहीं तो सेकेंड हैंड तो किसी बच्चे को दे के उसकी, अब सोचिए अगर वो एक घंटा पैदल चलता होगा तो वो साइकिल पा जाएगा। हालांकि ऐसा बहुत रेयर है, लेकिन देखेंगे तो कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा। कुंभ राशि, क्या नहीं करना है? आज यात्रा नहीं करनी है। हरा रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य है। मीन राशि, पढ़ाई के अवसर बड़े बनेंगे, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए शुभता दे रहा है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र उलझन दे सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन और शुगर की दिक्कत हो सकती है। मीन राशि, एक उपाय देश के नाम, क्या प्रयोग करना चाहिए मीन राशि वालों को 26 जनवरी के पावन पर्व पर? और 26 जनवरी क्यों, इस प्रयोग को तो आप 15 अगस्त में भी करिए, जब जब देश के प्रति कुछ हो और रेगुलर करिए तो नथिंग बेटर देन दिस भैया, इससे अच्छा क्या होगा। तो मीन राशि वालों को देखा जाए तो थर्ड हाउस में वो राशि है जो भारतवर्ष की लग्न की राशि है।
थर्ड हाउस होता है हमारे भाई बहन, मित्र, दोस्त, पराक्रम आदि का, छोटे भाई। ऐसी स्थिति में आप एक प्रण कर लीजिए, देश के लिए बहुत बड़ा उपाय होगा कि आप अपने से छोटों को अपने भाई की तरह ही मानिए और उन्हें देश प्रेम के प्रति थोड़ा सा जागृत करिए, उनके अंदर ऐसे जज्बा भरिए, उन्हें कुछ ऐसा करके दिखाइए कि जिससे वो आपका अनुकरण करे। इससे बड़ा उपाय आपके लिए कुछ भी नहीं होगा। आपका पराक्रम छोटों के लिए आदर्श बने, ऐसा करके आप इस देश की समृद्धशाली परंपरा को आगे लेकर के जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। देश प्रेम के प्रति यूं ही अपने भाव को आप लोग जागृत रखिए, यही हमारी ईश्वर से प्रार्थना रहेगी। मीन राशि के लिए क्या नहीं करना है, आज उधार नहीं देना है। बादामी रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। राशियों का हाल जाना मेष से लेकर मीन तक। बारी आ गई है आज के AstroQuiz की। किस ग्रह की पीड़ा से कोई इंसान, कोई व्यक्ति, कोई जातक जातिका अपशब्द अर्थात गाली बोलता है? कौन सा ग्रह पीड़ित होने पर, इसी शब्द पर ध्यान देंगे अगर, किस ग्रह की पीड़ा से पीड़ित हुआ तो इंसान गाली देता है, अपशब्द बोलता है, एब्यूजिंग वर्ड्स बोलता है। यही पीड़ित पर हम बार बार जोर दे रहे हैं, समझ लीजिएगा, ट्रिकी क्वेश्चन किया है मैंने। ए बुध, बी शुक्र, सी शनि, डी चंद्र। सही विकल्प दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर दीजिए अभी तत्काल। हो सकता है कि अचानक आपकी घंटी बज जाए फोन की। आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष छोटी ई, वृषभ घ, मिथुन ख अक्षर, कर्क आ, सिंह ड़ अक्षर, कन्या भ, तुला फ अक्षर, वृश्चिक ड, धनु ध अक्षर, मकर द, कुंभ च अक्षर, मीन क। शुभ भाग्याक्षर है, सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पास रखिए और आगे बढ़ते रहिए, शुभता प्राप्त करते रहिए। आइए अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं आज की सक्सेस की। सर से ग्यारह चावल के दाने तीन बार उल्टा वार कर किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। ग्यारह चावल के दाने सर से उल्टा वार कर पौधे के नीचे रखना है।
अब बारी आ गई कल पूछे गए AstroQuiz के प्रश्न का उत्तर बताने की। प्रश्न था, बारिश का हिंदू महीना कौन सा माना जाता है? बारिश किस हिंदू महीने में शुरू होती है या माना जाता है? ए माघ, बी फाल्गुन, सी सावन, डी कार्तिक। और सही उत्तर है सी सावन। मैक्सिमम लोगों ने सही उत्तर दिया है, तो इसमें तो कुछ ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं, इसमें ज़्यादा कुछ तर्क नहीं देना है। तो आइए सीधे-सीधे भाग्यशाली दर्शक से बात करते हैं। हेलो जी, अं-, अंजना जी।
हेलो। हाँ जी। हाँ जी।
अंजना जी, श्री राधे संतोष संतोषी बात कर रहा हूँ jyotish disha से।
अच्छा, नमस्कार सर जी।
नमस्ते अंजना जी, कैसी हैं आप?
बस ठीक है, आप सुनाइए।
अरे हम भी एकदम ठीक हैं। आज भाग्यशाली दर्शिका बन गई आप।
अच्छा जी, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है।
<laughs> आप पहले अपनी धड़कनों को थाम लीजिए, यकीन कर लीजिए आप।
जी। जी।
कहाँ से बात करें अंजना जी आप?
और आप? हम चंडीगढ़ से बोल रहे हैं।
अरे वाह, बहुत बढ़िया है अंजना जी। और आप बहुत अच्छे से, बहुत समय से आप दे रही हैं उत्तर, मैं देख रहा हूँ बहुत समय से आप दे रही हैं और आज फाइनली आप चुन ली गई, किस्मत आपकी तेज है।
हाँ जी। हाँ, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। जी।
तो क्या करती हैं अंजना जी आप?
कुछ नहीं, हाउस वाइफ हूँ।
अच्छा अच्छा, वेरी नाइस।
हाँ जी।
किसके विषय में जानना है आपको अंजना जी?
जी, मुझे अपनी बेटी के विषय में जानना है।
नाम बताइए उसका।
हाँ, 23 नवंबर 2001।
नाम बताइए उसका।
ने-, नैना, नैना।
अच्छा, 23 नवंबर 2001, टाइम बताइए।
टाइम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट सुबह के।
जी, कहाँ का जन्म है नैना का?
हाँ, हमीरपुर का है, हिमाचल प्रदेश।
जी जी, हमीरपुर हिमाचल प्रदेश। पूछिए आप नैना के विषय में क्या जानना चाहती हैं?
उसके करियर के बारे में, अभी वो सेकेंड ईयर में है, तो देखते हैं कौन से फील्ड में अच्छा रहेगा उसके लिए।
देखिए, इसका तुला लग्न है, लग्न में ही इसके शुक्र की उपस्थिति है और इसके लिए टीचिंग, एक्टिंग या गवर्नमेंट जॉब में भी जा सकती है ये। पंजाब सिविल जो प-,
थोड़ा आवाज क्लियर नहीं आ रही है।
ये पंजाब मतलब पंजाब सरकार या हिमाचल सरकार स्टेट गवर्नमेंट की सर्विस में जा सकती है ये।
अच्छा जी।
साथ ही साथ ये एक्टिंग मॉडलिंग में भी जा सकती है, लग्न में इसके शुक्र बैठा है।
जी।
इसके साथ ही साथ बैंकिंग क्षेत्र में भी आप इसका प्रयास करवा सकती हैं।
अच्छा जी।
जी, और कोई प्रश्न गुड़िया को लेकर के आपके मन में चल रहा है?
सुनाई नहीं दिया, फिर से बोलना आप।
कोई और प्रश्न आपके मन में है इसको लेकर?
हाँ जी, नहीं, कुछ नहीं बस।
चलिए, खूब खुश रहिए, प्रसन्न रहिए।
और आप ठीक ठाक हैं? हाँ जी।
जी जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ अंजना जी।
ठीक है जी, ठीक है। Thank you thank you very much.
धन्यवाद, श्री राधे। अच्छा सुनिए,
जी राधे। हाँ जी।
आपको पता कैसे चला कि सावन बारिश का महीना है? <laughs>
ये तो सबको ही पता है। एक्चुअली मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है इस सब में।
जी हाँ, इसीलिए मैंने मैंने लोगों का देखा ना कि बहुत कठिन प्रश्नों से लोग ऊब गए थे, तो मैंने अब इसीलिए आसान प्रश्नों की श्रृंखला शुरू कर दी है।
जी। हाँ जी, नहीं ग्रह गोचर वगैरह ये सब तो मैं नहीं जानती, लेकिन आपने देखा होगा मैंने कुछ गिने चुने क्वेश्चन के आंसर दिए हैं, जैसे रामायण महाभारत वगैरह या जो कुछ मुझे आता है थोड़ा बहुत।
जी जी बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ, आपने आपने बिल्कुल बिल, बिल, बिल्कुल ठीक कहा आपने।
जी। हाँ, क्योंकि बाबा वगैरह का सहारा तो मैं नहीं लेती, तो एक्चुअली झूठ सच मुझे अच्छा नहीं लगता, तो जो आता है वो सही है।
हम्म, हम्म,
लगा नंबर तो ठीक है, नहीं तो फिर चलो <laughs> कुछ नहीं।
जी जी, भाग्यशाली हैं आप, आपका बिल्कुल नंबर लग गया है। और जो भी शिद्दत से दिल से जो आ, इंसान किसी भी चीज़ में लगता है तो उसमें ईश्वर न कहीं न कहीं फल दे ही देते हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
चलिए, हमारी बहुत सारी शुभकामनाएं आपके लिए। Shri Radhe, Shri Radhe.
Thank you sir, thank you. Shri Radhe.
अब बारी आ गई आज के आयुष्मान भव की। किसी बच्चे की शिक्षा में मदद करके दो बरगद के पौधे कहीं लगा दीजिएगा। जिनका जन्म 26 जनवरी को हुआ है उनके लिए ये रामबाण उपाय है। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, काले चने का दान करें, आटे का दान करें, पीपल का पौधा अपने हाथ से कहीं लगा दें, पति पत्नी मिलकर। बस इतना सा करना है। हमारी शुभकामनाएं आप लोगों के प्यार के लिए यूं ही बनी रहे, खूब प्रसन्न रहें, हंसते रहें, खिलखिलाते रहें। अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।